उज्जैन महाकाल मंदिर में एयर कंडीशनर लगाने के नाम पर फ्रीगंज स्थित अरिहंत इलेक्ट्रॉनिक दुकान संचालक से एक लाख रुपए की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। संचालक को एक व्यक्ति ने फोन लगाकर कहा कि मंदिर में 35 एसी लगना है। उसने एक मोबाइल नंबर दिया था, जिस पर बात करने पर सामने वाले व्यक्ति ने दुकान के कागजात व एसी की कीमत इंटरनेट मीडिया व्हाट्सएप पर भेजने को कहा था। इसके बाद उससे दो फीसद डिपॉजिट मनी के नाम पर एक लाख रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर करवा लिए। माधवनगर पुलिस ने बताया कि विजय जैन की अरिहंत इलेक्ट्रॉनिक दुकान है। विजय जैन के पास 18 अप्रैल को पैनासोनिक कंपनी के पूर्व कर्मचारी ने फोन कर कर कहा कि महाकाल मंदिर में 35 एसी लगाए जाना है। उसने एक व्यक्ति का मोबाइल नंबर देकर कहा था कि उस पर बात कर लो। जैन ने दिए गए नंबर पर बात की तो सामने वाले व्यक्ति ने जैन से कहा कि इस समय वह कलेक्टर के साथ है, दुकान के कागजात व एसी की कीमत व्हाट्सएप पर भेज दो, जिसके बाद जैन ने कागजात व कीमत व्हाट्सएप पर भेज दी थी। कुछ देर बाद उसी नंबर से जैन के पास फोन आया था। सामने वाले व्यक्ति ने कहा कि दो फीसद डिपॉजिट मनी क्यूआर कोड में डाल दो, आपका टेंडर हो चुका है, जिस पर जैन ने अपनी दुकान पर काम करने वाले कर्मचारी राजकुमार के बैंक खाते से करीब छत्तीस हजार रुपए तथा अपने मित्र के मोबाइल से साठ हजार रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर कर दिए थे। रुपए लेने के बाद संबंधित व्यक्ति ने फोन नहीं उठाया था। मामले को लेकर माधवनगर पुलिस को शिकायत की गई थी। पुलिस ने रविवार को जांच के बाद केस दर्ज किया है।